नमस्कार इज्या वाइस देख रहे हैं आप मैं हुआ आपके साथ रिया डिंगवाल सीधा आपको धेरादुन लिए चलते हैं जहाँ पुलिस मृती दिवस के मौके पर मुख्यमंद्री पुशकर सिंग्धामी लाइव है क्या कुछ कह रहे हैं आपको सुनवाते हैं कि लाग से एक करोर रुपे तका दरुगटा बीमा क्या जा रहा है जिसके अंत्रगद अब तक 15 करोड से अधिक की दासी दिवंगत पुलिस कर्मियों के अरेजनों को प्रदान की जा चुकी है इतना ही नहीं हम पुलिस कर्मियों के बेतन, भत्ते, चिकिसा, पृतिपूर्ति और अवकास से सम्मन्दित सभी प्रकृरियाओं को ओनलाइन कर दिया गया है जिससे उन्हें सुविधाओं का लाफ समय पर और सुगमता से मिल सके आपदाराहत कारियों को और अधिक प्रभावी बनाने के लिए सरकार ने एस्टियारेट की एक नई कमपनी की सुकृति भी प्रदान की है जिसके तहट 162 नई पदों का सरजन किया गया है साथ ही हमने जवानों और इदिकारियों की कमी को दूर करने के लिए छे थानों और 21 पुलिस चोकियों के सुचारू संचालन ही तू 327 पदों की सुकृतियां प्रदान की है इसके साथ ही PPS के ढाचे में 11 नई पदों का भी सर्जन किया गया है इससे नकेल उत्राखरन पुलिस परिवार का दिस्तार होगा बल्कि पुलिस कर्मियों को पदोनोती के बहतर आउसर भी मिलेंगे राज्य के युवाओं के लिए रोजगार के नए आउसर भी सर्जित होंगे इस दिसा में सरकार ने उपने रिक्षकों के 222 पदों पर भरती प्रक्रिया प्रारंब की है साथी 2000 सिपाइओं की भरती भी प्रक्रिया धीन है इसके अतरित हमने राज्य में प्रतीवा साली खिलाडीयों को प्रुथसायद करने के लिए उत्राकर खेल नीति के तहप कुसल खिलाडियों के लिए पुलिस विभाग में विशेश कोटे के माद्यम से भरतियों का प्रावधान भी किया है साथियों हमारी सरकार पुलिस परिवार के भलाई के लिए उनके कल्यान के लिए पूरी तरह से प्रतिवध है इसी उद्दिश से को ध्यान में रखकर आज के इस सबस्वर पर पुलिस अधिकारियों के खल्यान के लिए में जो कुछ काम अगामी समय में हम करने वाले हैं उनको आपके समख खुस्टा के रूप में यहां पर ठखना चाहता हूँ पुलिस कर्मियों के आवासी बहुनों के दिर्मार के लिए जो लंबे समय से मांग हैं और पिछले वर्स भी मैंने उसमें जो एक धन्रासी की बात करी थी उसकी काफी धन्रासी एक तेहाई धन्रासी अभी तक सासन से स्विकृत भी हो चुकी है आवासी बहुनों के निर्मार के लिए अगामी बित्ती वर्स में 100 करोड रुपे की रासी आउंटित की जाएगी उत्राखन पुलिस बिभाग में कारियाग अधिकारियों और करमचारियों के पॉस्टिक आहार भत्ते में 100 रुपे की बृद्धी की जाएगी उत्राखंट पुलिस विभाग में कार्यात निरिक्षकों और सहाइक उपनिरिक्षकों के बर्दी भत्ते में भी 3,500 रुपे की बृद्धी की जाएगी 9,000 फिट से अधिक उचाई पर तैनाथ पुलिस और ह्ट्रफ करनें के लिए उच्च तुटा बत्ता दो सर रुपे प्रति दिन से बढ़ा कर तीन सर रुपे प्रति दिन किया जाएगा मैं इस अश्वशर पर अपने पुलिस के उच्चा दिकारियों से यह अपील करता हूँ कि हमें पुलिस कर्मियों के लिए मानसिक स्वास्त और तनाव प्रबंदन के जो कारिक्रम हैं वहाँ भी समय समय पर आयुजित करने चाहिए कई बार पुलिस कर्मियों को कठिन परिस्तितियों में काम करना पड़ता है उनका सामना करना पड़ता है जिससे उनका मांसिक स्वास्त प्रवायत होता है इसलिए उन्हें सही संसाधन और समर्थन प्रदान करना उनका प्रोष्थान करना हम सभी का करतब्य है अन्तमे में पुना सभी हमारे बनिदान हुए पुलिस कर्मियों को जवानों को बिनम्रिस स्रदान जली अर्पित करता हूँ आईए हम से मिलकर उनके आदर्सों और सपनों को साकार करने का संकल्प लें और एक ऐसा समाज बनाए जहां हर व्यक्ति सुरक्षित और खुसाल जीवन जी सके धन्यवाद जय हिन जय भारत जय उत्रखन तो आप देहरा दुन से मुख्यमंठरी पुषकर जिंघ धामी को सुन रहे थे आज पुलिस मृती दिवस के मौके पर मुख्यमंठरी पुषकर सिंघ धामी ने شहीत जवानों को याद किया साथ ही उनको नमन किया उनको श्रद्धांजली अर्पित की तस्वीरे आप देख सकते हैं देहरादुन पुलिस लाइन में कारेकरम का आयोजन किया गया है मुख्यमंत्री पुशकर सिंग धामी ने आज पुलिस स्मृती दिवस के मौके पर शहीद हुए पुलिस के जवानों को याद किया नमन किया और उन्हें श्रद्धांजली अर्पित की वही अब बात रामनगरी आयोध्या की कर लेते हैं रामनगरी आयोध्या वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने के लिए एक बार फिर से तैयार है दिपोत्सफ के दिन रामनगरी आयोध्या जगमगा उठेगी इस बार का दिपोत्सफ काई माईनों में खास होने वाला है भव्य और दिव्य राम मंदिर की प्राण प्रतिष्टा के बाद ये पहला दिपावली का त्योहार होने वाला है ऐसे में अपकी बार रामनगरी आयोध्या में अनोखी छटा भी देखने को मिलेगी अनोखा दिपोटसव देखने को मिलेगा इस बार का दिपोटसव वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने की तैयारी में किया जा रहा है तो दिपोटसव के दिन पूरी राम नगरी आयोध्या जगमगा उठेगी इस बार का दिपोटसव कई माईनों में खास होगा बतादे की 2017 के बाद से भगवान प्रभु राम की नगरी आयोध्या में दिपोटसव का कारेकरम हर साल किया जाता है और हर साल एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया जाता है अब की बार भी एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया जाएगा तस्वीरे आप देख सकते हैं किस तरह से प्रभु श्री राम की नगरी आयोध्या में अबकी बार दिपोटसव को देखते हुए तैयार्या की जा रही है अबकी बार का दिपोटसव काई माईनों में खास होगा क्योंकि प्रभु श्री राम के भव्य और दिव्य मंदर की प्राण प्रतिष्ठा के बाद ये पहली दिवाली होने वाली है यही बज़ा कि अपकी बार का दिपोटसफ कई माईनों में खास है प्रिसाशन जोर चोड से इसकी तैयारियों पर जुटा हुआ है अपकी बार कोशिश यही की जाएगी कि कई लाख दियों से अयोध्या नगरी को जगमगाया जाए और नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया जाए प्रभुश्री राम की नगरी अयोध्या में अपकी बार की दिवाली की अन्योखी छटा देखने को मिलेगी वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने को लेकर राम नगरी अयोध्या पूरी तरह से तैयार है दिपोटसफ के दिन राम नगरी अयोध्या जगमगाया उच्छेगी भव्य और दिव्य राम मंदिर की प्राण प्रतिश्चा के बाद ये पहली दिवाली होने वाली है। तरह ने रहा है सिर्फ लिगे दिवाली है। मुझ्ज साथ हूं पूरी ज्या नहीं ऑप हूंँ होगा तनि उस लुवर 6 जरहिं कुछ ग्वागएगी हुआ कि मीजς हुथए्टो हुद्धा कर रही सब्सक्राइब करिचल्ड मां मंद्र की एक लिए इस प्रहुत आड ेस हुआ है बिलकुल विने क्योंकि दोहजारचात्रा के बाद से हम लगातार देखते हैं कि राम की नगरी आयोध्या में हमेशा दिवाली के मौके पर अलग ही रौनक होती है अनोकी चटा देखने को मिलती है और अपकी बार की दिपावली इसले भी खास क्योंकि प्रभू सरी राम के भवे मंदर की प्राण प्रतिष्टा के बात ये पहली दिवाली होने वाली है ऐसे मेगर तैयारियों की बात करी जाए, प्रिसाशन की तरफ से किस तरह से तैयारिया? पिल्कुल शीराव की जन्मस्थली आयोध्या में अपकी बार की दिवाली में अनोखी तैयार्या की गई है अपकी बार की दिवाली कई मायनों में खास और यही वज़ा है कि दिपोथसव में वर्ल्ड रिकॉर्ड नया बनाने के लिए चाप चौबंद तरीके से जो हैं इंदुजाम किये जा रहे हैं विने बहुत बहुत शुक्रिया जानकारी के लिए वाई खबर मतुरा से है जहां ताज महल पर जल चड़ाने वाले यूवक पर जानलेवा हमला हुआ है गंभी रूप से यूवक घायल हो गया है जिसके बाद घायल यूवक को अश्पताल में भड़ती कराया गया है ताज महल पर जल चड़ाने वाला वीजियो वाईरल हुआ था हिंदू महासभा के पदधिकारियों ने निसगाय आरोप और श्याम बाबू पर साजिस के तहत हमला हुआ है ऐसा हिंदू महासभा का कैना है हमलावरों को गिरफतार कर पूश्टाच कर रही है पुलिस ओख ऑस है सारी के प्रफी है हुआ पर सारी के इंदुटिय में प्राम करना राहुल और सुरज के बीच में आपस पर मार्पिट हुए तो रहुल अपने साथ है, अपने भाई छोटू, गौरव और राकेश को बुला लिया, राकेश ने बाद में जो मजरूब है स्याम उनको भुला लिया, इन लोग जो वहाँ गये सूरज के साथ में मार्पिट किया, तो सूरज ने अब सूरज और जो सारी फक्ति में काम करने वाले और पार लोग और, इन लोगों ने लागे दंडोर गंडोर के साथ में स्याम की पिटाई कर दी, जिससे उसको काफी गंभी जोते आई हैं, जिसको सिटी हास्पिटल में एडविंट का दिया गया है, स्याम के पिटाई के तारिक का, जिन सुनो बीनस की धारा में उन्परदा प मौम्मद फारुक क्या कुछ ये पूरा मामला है मतुरा से, जहां ताज महल पर जल चराने को लेकर विवाज जो है, इतना जादा बढ़ गया कि एक यूवप पर जानलेवा हमला हो जाता है, क्या कुछ मामला? पिल्कुल रिया, ये मामला जो है, अभी बिगत महापूर्व इन्होंने श्यामबाबू है, इन्होंने ताज महल पर जल चराया था, और उस पर एक वीडियो भी बाइरल हुआ था, जो जल चराते हुए दिख राता, लेकिन ये यहां रहने वाले मतुरा के, इन्होंने इन लोगोंने इस पर अबजěक्शन किया है, हिंदु महाथभा के जो पदादीकारी हैं, उन्होंने इसे पर अबजचन किया है, था नहोंने जल चराया था, इसको लेकर इन पर आमला किया चया है, लेकिन यो है, पुलिस का उतर कहना है करो दो पक्सों में जगञा हुआता, ज लेकिन ऐसे वेक्टी के साथ में यानि उन्होंने जल चड़ाया था तो कहीं न कहीं हिंदू महासभा इसको उससे जोड़ कर देख रही है कि कुछ लोगों द्वारा जो हमला किया गया है कहीं इस बावत कोई हमला तो नहीं है जी रिया फारुक जिस तरह से अगर घायल की बात करें जैसे आपने का गंभी रूप से घायल है तो अस्पताल में डॉक्टरों का क्या कुछ कहना है स्थिती किस तरह से अभी फारुक जिस तरह से आपने बता कि पुलिस जो है पहले ही साफ कर चुकिये कि ये जो हमला हुआ है ये ताजमेहल वाली घटना से जुड़ा हुआ नहीं है दो पक्षों के बीच विवाद हुआ उसके बाद श्याम बाबु जो है घायल हुगए और वहीं जो हिंदू महासबा है वो इस पुरे हमले को जो है ताजमेहल वाली जल चड़ाने वाली घटना से जोड़ते हुए देख रही है क्या माना जाए हाँ पर किसकी बात जो है सच है किसकी बात जूट क्या माना जाए हाँ पर जी आपको बताता है रिया कि पुलिस का तो साथ तो पर कहना यह है कि दूल फक्षों में जगड़ा हुआ था और उन दोनों लोगों में इनमें मारपीट हुई है जिसमें श्याम बाबु को गंबीर चोटे आई है पुलिस का तो यही मानना है लेकिन हिंदू महासबा के ब जिस तरीके से वीडियो बनाई थी और जल चड़ाया था विजलरी की बोतल में यह जल लेकर गए थे और उन्होंने चड़ाया था उसको लेकर जो है लोगों ने इनके साथ मारपीट की है लेकिन पुलिस अभी इस मामले को मानने के लिए तैयार नहीं अदिया बिल्कुल फारुक हाला कि जब श्याम बाबू होश में आते हैं उसके बाद क्या कुछ ये मामला निकल कर सामने आता है उसके लिए इनकजार फारुक भहत बहुत शुक्रिया जानकारी तो वहाई यूपी में इंकाउंटर को लेकर पुलिस ने नए निर्देश जारी कर दिये हैं यूपी पुलिस के साथ मुढभेड में अब वीजियोग्राफी होगी मुटभेड में अपराधी की मौत या घाल होने पर भी वीडियोग्राफी होगी जहां अपराधी के पोर्समॉटम की भी वीडियोग्राफी होगी वहीं ऐसे मामलों में दो डॉक्टरों की सायोक्त टीम पोर्समॉटम करेगी जिसके बाद विशेशक ये घटना स्थल की जाच करेंगे और वहीं दूसरे थाने की पोलिस या क्राइम ब्रांच इनकाउंचर की विवेचना करेंगी आपको बता दे की डीजीपी प्रिशांद कुमार ने पोलिस इनकाउंचर को लेकर निर्देश दिये घटना में मौत होने पर परिशनों को तुरंत सूचना दी जाएगी इनकाउंचर में शामल पुलिस कर्मियों के शस्त्रों का भी प्रसिक्षण कराया जाएगा अपराधी के पास से बरामद असलाहों की बैलिस्टिक जाच कराई जाएगी परिक्षण रिपोर्ट को केस डाइरे में भी दर्च किया जाएगा जादा जानकारी के लिए सीधा रुख कर लेते हैं मौहमद आसिद का आसिद क्योंकि कई बार विपक्ष जो है इनकाउंटर को लेकर कई तरह के सवाल उठाता आया है अब जिस तरह से डीजीपी का निर्देश सामने आ गया कि कभी भी इनकाउंटर हो या पोर्स मॉर्टम हो उसकी पूरी तरह से वीडियोग्राफी होगी किस तरह से इस निर्देश को देखे । सवाल खळे हो रहते हैं और सटी साथ कई इनकाउंटर के मामले अब बोर भी पहुज तुके हैं तमाम सवालों उसको देखते हुए यूपी सरकार ने एक आहम गाइडलाइन जारी की है और साथ ही साथ डीजी पी पसान कुमार को निर्देश दिया गया है और इसमें है साथ तोर पर की अगर एनकाउंटर हो रहा है तो उसकी बीडियो ग्राफिक कराई जाए यह जो घटना स्थल है उसपर पूरी तरह से सतर्षा बरती जाए अगर कोई अपराधी एनकाउंटर में मारा जाता है तो उसकी सुचना तुरंद परजनों को दी जाए। इसके अलावा जो पोस्माटम के लिए पंचायत नामा भरा जाता है। उसमें मिर्तक बदमाच के परजनों के हस्ताक्सर भी कराए जाए। और तमाम आरोपों से बसने के लिए डिजीपी ने यह निर्देश दिया है दिय पुरियन को की मौके पर फ़़ान सिर्थिख तीम पहुँचे जाज करें और इसके अलावा जो अपरादी के पास से असलाह बरामद होता है। उसकी बैलेस्टिक जाज कराए जाए। इसके अलावा जो पुलिस के पास हतियार हैं जिसे एंकाउंटर हुआ हैं। उसकी भी जा कि कराई जाए तो फुल मिला कर या कहा जा सकता है कि अब एंकाउंटर पर यूपी पुलिस पुरी तरह से सतर्फ हो गई है एंकाउंटर पर होने वाली सियासत को एक तरह से रोकने के लिए यहां पर डीजीपी प्रशांद कुमार ने सक्त आदेश जारी किये हैं अब कोई भी इंकाउंटर होगा उसकी साफ तोर पर वीडियोग्राफी के आदेश यहां पर जारी किये गए है आसिफ बहुत बहुत शुक्रिया जानकारी के लिए वही खबरों में आगे बढ़ते बात राची से बड़ी खबर की कर लेते हैं जारखन में सीट बटवारे पर खीचतान अभी भी जारी है जी हाँ जेमेम और कॉंक्रस के बीच तालमेल पर नराज की है अधिक सीटों पर दाविदारी को लेकर आरजेटी नराज है RJD और JMM के बीच पुराना तालमेल के बाद तलक ही देखने को मिल रही है RJD ने JMM को 24 गंटे का अल्टिमेटम दिया है आज इस दोरान कुछ बड़ी घुशना हो सकती है तो जारकन में महा गड़बंदन में टकरार देखने को मिल रही है अभी तक सीट शेरिंग को लेकर पेच अठके हुए साफ तोर पर नजर आ रहे है जहां NDA की बात करें तो भार्टी एजनका पार्टी पहले ही 86 उमीदवारों के नामों का एलान कर चुकी अपनी पहली सूची जो है जारी कर चुकी दूसरी तरफ जो महागडबंदन है जिसमें JMM, Congress और RJD शावल है अभी भी सीट बटवारे को लेकर तीनों में ही खीचतान देखने को मिल रहा है JMM और Congress के बीच तालमेल नहीं बन पा रहा है दूसरी तरफ जो RJD है वो जादा सीटों की डिमांड कर रही है यहाँ पर RJD और JMM के बीच पुराने तालमेल के बाद तलखी देखने को मिल रही है RJD ने JMM को 24 घंटे का इस दौरान आल्टिमेटम दिया है जिसके बाद माना यहीं जा रहा है कि आज कुछ बड़ा एलान संभव है जादा जानकारिक लिए सीधा रुख कर लेते हैं संभादाता अजय पांडे का अजय अगर बात करें जहां एक तरफ भार्तिय जन्ता पार्टी पहले ही पहली लिस्ट जो है उमीदवारों की वो जारी कर चुकी है वहीं दूसरी तरफ जेमेम कॉंग्रेस और आर्जेजी यानि जो महागडबंदन है उसमें सीटों को लेकर अभी भी खीचतान साफ तोर पर नजर आ रहा है कि अपनी जिस्टों का पट्वारा और अपने प्रमाभी तुमिदवारों का जोटी जनान को जहा है वहीं से में इंडिया गजबरियों की वहीं से चीच को लेकर से लिचीच की लड़ाई चल देखिए आप देख सकते हैं कि जिच्टी जिनों ने जमन परेल अपरेश के वहीं बढ़ी है विद्वारा मावथ वे तुमिदों की ताजा बैचके से सकता सिको का इलान के उसके बार को जबी त्यास जड़ाई चित्ति हैं अधिक आफे अधिक लिच्टी जमन परेशियर चाहिं परेशियर नहीं किया गया तो आपने डेखा अधिक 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 आपकर मियूट आने साफ स्रीपिते कहा है विद्वारा ने से ने जमने अगटवदन के साथ हा और हम चाहते ही सुदीदे तिक यहाशन से और जिव इसे मुझे मुझे लबर सब्सक्राइब कर दे गाया इसे मुझे अच्छी परफ से जो है आने वारा अपने में इस बड़ा फैसला ने में को तेयार है क्या माना जाए जिस तरह से आर जेडी जो है वो जादा सीटों की डिमांड कर रही है और 24 घंटे का अल्टिमेटम जेएमिम को दिया है क्या माना जाए आज क्या कुछ बड़ा एलान संभफ तेकि अभी तक को जो जब सही जयाई किया है कि उनना जो गयान के बाद उनने साब जो आख ससंब आज ऐसा जाए चुड़ा जो तो जिलाए आज को दखेंगे अभीनाजा ऐ दो बिल्कुल यानी चुनाव की हलचल के बीच महा गडबंदन में जे-म-म कॉंग्रिस और आट-जे-टी के बीच बन जाती है बात या पड़ जाती है दरार ये वक्त बताएगा अजे बहुत-बहुत शुक्रिया जानकारी के लिए इसी के साथ इस बुलिटिर में फिलाल फिली सिर्फ इतना ही खबरों का सिलसला जारी रहेगा बड़े रहे हमारे साथ तब तक के लिए नमस्कार